हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे टूटी फ्रूटी केक जो कि बच्चों को ही नहीं, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। सुपर सॉफ्ट और सुपर टेस्टी बनाएँगे बिना एग के और बिना ओवन के हम इसे बनाने वाले हैं, बिल्कुल आसान तरीके से। इसे आप ज़रूर ट्राई करें और सारे मेथड को ऐसे ही फॉलो करके आप बनाएँ।
तो चलिए आज की टेस्टी recipe बनाना शुरू करते हैं।
इस केक को बनाने के लिए एक बाउल में डालेंगे हम एक कप मैदा और उसके बाद में इसमें डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे बेकिंग सोडा और उसके बाद में आधा कप लेंगे हम चीनी। मैंने यहाँ दानेदार चीनी का यूज़ किया है। फ्रेंड्स, जिस कप का आप मेज़रमेंट ले रहे हो, सारी इंग्रेडिएंट्स उसी कप के मेज़रमेंट से लेने हैं या कोई बाउल लो तो बाउल का भी उसी मेज़रमेंट से लेना है। इन सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में हम ये प्री हीट के लिए एक बर्तन गैस पे चढ़ाएँगे। मैंने यहाँ एक स्टील का बड़ा टोपिया लिया है और उसमें डाला है थोड़ा सा एक कप नमक। नमक को चारों तरफ़ फैला लेंगे। मैंने यहाँ स्टील का बर्तन लिया है ना, इसलिए मैं यहाँ नमक डाल रही हूँ। आप एल्युमिनियम का बर्तन भी ले सकते हैं। और अब इसमें रखेंगे एक छोटा सा स्टैंड। आप चाहे तो कोई कटोरी भी रख सकते हैं। मैं यहाँ बिना ओवन से केक बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ इन बर्तन का यूज़ कर रही हूँ। और जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमने लिए थे, अब उसमें डालेंगे हम। सबसे पहले लेंगे आधा कप मिल्क मेड, उसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे और एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। आप चाहें तो पानी की जगह दूध भी इस्तेमाल कर सकती हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स एक जगह करने हैं, उसके बाद में वेट इंग्रेडिएंट्स हम एक एक करके डालेंगे। अब इसमें डाल रहे हैं ये कंडेंस मिल्क जो हमने रेडी किया था और उसके बाद में आधा कप डालेंगे ऑयल। ऑयल आप नॉन फ्लेवर्ड ऑयल इसमें यूज़ करें। 10 से 12 बूंद डालेंगे वनीला एसेंस की और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एक साइड में हमें मिक्स करते जाना है। फ्रेंड्स, ध्यान रहे जो भी इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ कर रहे हैं वो सब रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। ठंडी चीज़ें यूज़ नहीं करनी है हमें। कंडेंस मिल्क हुआ या दूध हुआ, आप जो भी यूज़ करना चाहते हैं, जो भी यूज़ इसमें कर रहे हैं वो सब रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। और अब एक कंटेनर लेंगे। मैंने यहाँ एक एल्युमिनियम का कंटेनर लिया है, उसमें बटर पेपर नीचे भी लगा दिया है और उसके बाद में ऑयल से चारों तरफ़ ग्रीस कर लेंगे ताकि केक चिपके नहीं। और उसके बाद में जो बैटर हमने रेडी किया है ना, वो बैटर इसमें हम डाल देंगे। और अब ये केक हम टूटी फ्रूटी वाला केक बना रहे हैं तो अब एक बाउल में लेंगे हम टूटी फ्रूटी और इसमें डालेंगे आधा चम्मच मैदा, उसे इसे मिक्स कर लेंगे। टूटी फ्रूटी में मैदा डालने से क्या होता है ना, केक में टूटी फ्रूटी नीचे नहीं जमती, अच्छे से चारों तरफ़ अच्छे से फैल जाती है। इसके बाद में इस टूटी फ्रूटी को हम इस केक के ऊपर चारों तरफ़ अच्छे से फैला देंगे।
और उसके बाद में अच्छे से इसे दो तीन बार टैप कर लेंगे। अब ये बेक करने के लिए रेडी है। और यहाँ हम चेक कर लेते हैं, ये बर्तन अच्छे से प्री हीट हो चुका है। उसके बाद में इस कंटेनर को हम धीरे से रख देंगे बड़ी सावधानी से और उसके बाद में इसे कवर कर देंगे। 30 से 35 मिनट इस केक को बेक होने में लग जाते हैं। बीच में एक बार आप चेक कर लें। ये देखिए, अब ये केक रेडी हो चुका है। एक टूथपिक से आप अंदर डाल के देख लें कि टूथपिक क्लियर है तो इसका मतलब केक रेडी हो चुका है। और यहाँ इसको एक प्लेट में हम इस केक को निकाल लेंगे। केक को 10 मिनट तक ठंडा होने के बाद ही आप केक को प्लेट में निकालें और ऊपर से ये बटर पेपर लगा हुआ है, इसे हम हटा देंगे। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बटर पेपर बिल्कुल आसानी से हट जाता है। केक अच्छे से बेक हो चुका है। कितना शानदार वाला केक बना है, बिल्कुल इजी मेथड से हमने इसे बनाया है। आप भी बिल्कुल इसी मेथड से पूरी ट्राई करें, बहुत ही अच्छा केक बनेगा। ऊपर से आप टूटी फ्रूटी से इसे सर्व करें। ये आप देख सकते हैं, हम आपको कट करके दिखाते हैं। देखिए कितना spongy केक बना है। इस तरह का यदि आप केक बनाएँगे तो सबको बहुत पसंद आएगा और बच्चों को तो ख़ास तौर पे पसंद आता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और बनाने में बिल्कुल ही आसान तरीके से हमने बनाया है। और ये recipe आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।